हेलो दोस्तों, दिल की गहराई से आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है, क्योंकि आप लोग अपना कीमती वक्त निकाल कर आते हैं वीडियो देखने के लिए। मैं कोशिश करता हूं कि केवल अच्छे स्टॉक्स आपको बताऊं खरीदने के लिए, और जो अच्छे नहीं है उसको भी डायरेक्ट आपको बता दूं कि उससे दूर रहो, ताकि आपका जो है पैसा सही जगह पे लगे, भले ही नुकसान हो लेकिन सही जगह पे लगे, ताकि आने वाले लंबे समय में वो रिकवर हो जाए और प्रॉफिट भी निकाल के दे दे। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं सारे इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक पहुंचा पाऊँगा टाइम से। देखिए, जहाँ तक 5G का सवाल है, 5G तो लॉन्च हो चुका है, अब दुनिया के कोने-कोने में आना स्टार्ट हो गया, ठीक है। रिलायंस इंडस्ट्री हमारे भारत देश में इसने लॉन्च कर दिया, हालांकि एयरटेल भी पीछे नहीं है, एयरटेल ने भी लॉन्च कर दिया। तो ये जब सारी चीज़ें लॉन्च की जा रही है तो जो 5G वाले कंपनी है, जो 5G के लिए काम करते हैं, 4G के लिए काम करते हैं, नेटवर्क के लिए काम करते हैं, उससे रिलेटेड काम करते हैं, तो भाई उनको भी फ़ायदा होगा। एच एफ सी एल ने साढ़े चार सौ करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है 5G के इक्विपमेंट्स बनाने के लिए, और बहुत सारे ऐसे कंपनी हैं जो मोबाइल लॉन्च करना स्टार्ट कर दिया है, और एयरटेल ने भी अपना जो है लॉन्च करना स्टार्ट कर दिया। तो ये सारे अच्छी अच्छी खबर आना स्टार्ट हो गया, देख लो। तो ये कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है, दुनिया में एक नया अजूबा आने वाला है। इंटरनेट मतलब हवा से भी स्पीड चलेगा, आप समझो कि मतलब एक नए लेवल पे हम लोग पहुंचने वाले हैं टेक्नोलॉजी की दुनिया में, जो कि आने वाले चार पाँच सालों में आपको पता चल जाएगा। एक कंपनी जिसका शेयर का प्राइस केवल एक रुपये है, केवल मात्र एक रुपये है, और तीन चार परसेंट तक का तेज़ी भी देखने को मिला लास्ट वर्किंग डे में। और लास्ट वर्किंग डे में लोगों ने खरीदने की भी कोशिश की है, आप लोग खुद ही देख सकते हैं, किसी ने बेचने का कोशिश किया ही नहीं, सभी लोग खरीद रहे थे। लास्ट वर्किंग डे में थर्टी परसेंट तक का जो है डिलीवरी उठाया गया, हालांकि सिक्सटी परसेंट तक उठाया जा रहा था, लेकिन मार्केट बंद होते होते थर्टी परसेंट ही देखने को मिला। अब जिस कंपनी के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ उस कंपनी का नाम है G T L infra limited. ये इस कंपनी ने टू जी के लिए भी काम कर रखा है, थ्री जी के लिए भी काम कर रखा है, फोर जी के लिए भी काम कर रखा है। तो अब जो फाइव जी आ रहा है तो क्या ये कंपनी फाइव जी के लिए काम नहीं करेगी? देख लीजिए, तो क्या ये कंपनी फाइव जी के लिए काम नहीं करेगी? करेगी तो ज़रूर, करेगी ज़रूर, और अगले एनुअल रिपोर्ट में ये कंपनी उसके बारे में भी बताएगी। और कंपनी के पास, इनके पास जो पोर्टफोलियो है ट्वेंटी एट थाउजेंड टावर है इनके पास, ट्वेंटी एट थाउजेंड टावर, ठीक है। तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए काम करते हैं, जो नए टेक्नोलॉजी आते हैं उनके लिए, और मतलब हर जगह ये कंपनी आपको देखने को मिल जाएगा। इनके पास अच्छे बिजनेस मॉडल भी है, जैसे कि सर्विस क्या ऑफ़र करते हैं ये वो बता रहे हैं आपको, इंफ्रास्ट्रक्चर ये शेयर करते हैं। जैसे कि कुछ, अ, कुछ दिन पहले खबर आई थी कि वोडाफोन आइडिया का जो टावर है वो बंद कर दिया जाएगा, किसी दूसरे कंपनी ने, अ, टावर वाले कंपनी ने धमकी दिया था। तो वो क्या है कि दूसरी कंपनी करती है, तो एनर्जी के लिए हो सकता है। और उसके साथ साथ इनके पास रेवेन्यू भी बताया जाता है कि मतलब ये कहाँ कहाँ से कितना रेवेन्यू कर लेते हैं, तो टेलीकॉम से रिलेटेड होता है सारा इनका जो भी रेवेन्यू होता है। तो क्या हमें इस कंपनी पे पैसा लगाना चाहिए, क्योंकि ये कंपनी जो है, अ, टेलीकॉम के लिए काम करती है, अब फोर जी के लिए भी काम कर रखी है इस कंपनी ने, तो क्या ये फाइव जी के लिए भी काम करेगी? तो हमें इस कंपनी में पैसा लगाना चाहिए। तो देखो मेरे हिसाब से आपको नहीं लगाना चाहिए, नहीं लगाना चाहिए, ठीक है, क्योंकि कंपनी फंडामेंटली मजबूत नहीं है, भले ही एक रुपये की कंपनी है लेकिन मजबूत नहीं है। तो कंपनी में मुझे लगता है कि इग्नोर कीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
उतनी छोटी भी कंपनी नहीं है, 1767 करोड़ का मार्केट कैप है अभी भी इस कंपनी का। कंपनी का अगर आप बुक वैल्यू देखो तो नेगेटिव में है, जो कि ठीक नहीं है। यहाँ पर देखिए प्रमोटर्स के पास केवल तीन परसेंट की हिस्सेदारी है, बाकी फॉरेन के पास पहले दो परसेंट था और सारा हिस्सेदारी जो है वो डोमेस्टिक वालों के पास है और पब्लिक के पास है। तो ये कंपनी को जो ऑपरेट कर रहा है, आप बोल सकते हैं कि डोमेस्टिक वाले, क्योंकि इनके पास पहले सिक्सटी परसेंट हिस्सेदारी था, तो प्रमोटर्स मालिक नहीं है तो वो डोमेस्टिक वाले मालिक बन चुके थे। तो यहाँ पर पहले से थोड़े बहुत डोमेस्टिक वाले भी माल बेचे हैं यहाँ पर। अब देखो, हो सकता है डोमेस्टिक वाले, डोमेस्टिक वाले वो हैं जो हमारे भारत के अंदर रहते हैं, जो करोड़पति लोग होते हैं, उनको लगता है कि हाँ भाई ये कंपनी आने वाले दिनों में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दे सकती है, तो उन्होंने ज़्यादा मोटा पैसा लगा दिया करके। और ये डोमेस्टिक वाले बड़े-बड़े प्लेयर भी यहाँ पर होते हैं, यूनियन बैंक हो जाता है, केनरा बैंक, पंजाब बैंक, यहाँ पर जो बड़े-बड़े हो जाते हैं, ये सभी बैंकों ने इनको लोन वगैरह दे रखा है। और कुछ एल आई सी वगैरह जो है, एल आई सी ने इनको जो है, एल आई सी ने भी इन्वेस्टमेंट कर रखा है इस कंपनी में। तो ये सब है, ये डोमेस्टिक प्लेयर हैं बड़े-बड़े, तो इनको लग रहा है कि अच्छा प्रॉफिट दे सकता है, या इनको इनसे बहुत सारे कंपनियों से इन्होंने लोन भी रखा था, इस वजह से, ठीक है। हमें लेकिन इग्नोर करना है, हमें इग्नोर करना है। 5G के लिए मैंने चार ऑलरेडी स्टॉक्स आपको बता रखे हैं जो अच्छे हैं और वो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी देने वाले हैं, तो उसके लिए वीडियो मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है। और अगर आप Stock Market में नए हो तो अपना demat account एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका demat account bilkul free होगा, बिल्कुल फ्री में होगा, डिलीवरी चार्जेस भी फ्री होगा, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में जो हर जगह लगता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना demat account वगैरह ओपन कर सकते हैं।